विद्यार्थियों, बीएससी पार्ट फर्स्ट के सेकंड पेपर में माइकोलॉजी जो फंजाई है, जिसमें फंजाई का अध्ययन करते हैं, उसमें अपन ने पहले व्याख्यान के अंदर जनरल करेक्टर ऑफ फंजाई, कवकों के सामान्य लक्षणों के बारे में जानकारी प्राप्त की। आज के व्याख्यान में क्लासिफिकेशन ऑफ फंजाई, कवकों के वर्गीकरण के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। वैसे तो कवकों का जो वर्गीकरण है वो विभिन्न प्रकार के वैज्ञानिकों के द्वारा अलग-अलग वर्गीकरण प्रस्तुत किए गए हैं और ये वर्गीकरण की लंबी श्रृंखला है। अपना जो सिलेबस है बीएससी पार्ट फर्स्ट का, उस सिलेबस में जिस वर्गीकरण को रखा गया है वो है Alexopolus और Mims का वर्गीकरण। आज हम जो कवकों का वर्गीकरण पढ़ेंगे वो Alexopolus और Mims के द्वारा जो प्रस्तुत किया गया था वर्गीकरण, उसके बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। यही अपने कोर्स में है और इसको ही अपने को ध्यान में रखना है। जो Alexopolus है उसका पूरा नाम है V C J Alexopoulos, C W Mims, 1979, उन्नीस सौ उन्यासी। इन्होंने अपने वर्गीकरण में एक सुपर किंगडम, उच्च जगत जो you mycota है, उस समुदाय का नामकरण माइसिटी के रूप में किया। पहला जो Alexopolus का खुद का वर्गीकरण है उसमें इन्होंने जो you mycota जो सुपर किंगडम है, उच्च जगत जिसको कहते हैं, उसका नामकरण चेंज किया और उसका नाम रखा माइसिटी। इस माइसिटी को सुपर किंगडम नाम दिया, उच्च जगत, और माइसिटी को तीन भागों में डिवाइड किया। पहला जिम्नोमाइकोटा, दूसरा मैस्टिगोमाइकोटा और तीसरा एमेस्टिगोमाइकोटा। यानी जो Alexopolus और Mims ने फंजाई को सुपर क्लास के रूप में नाम दिया माइसिटी, और माइसिटी को सब डिवीजन में, डिवीजन में तीन डिवीजन में बांटा। पहला डिवीजन जिसका नाम था जिम्नोमाइकोटा, दूसरा डिवीजन मैस्टिगोमाइकोटा और तीसरा डिवीजन ए मैस्टिगोमाइकोटा। अब जो स्लाइड सामने दिखाई जा रही है उसमें C J V C J Alexopoulos and C W Mims 1979 placed fungi and slime mould under the kingdom of their own Myceti under the super kingdom Eumycota. Eumycotona Mycota था, उसका नाम रख दिया माइसिटी, और माइसिटी के अंदर इस फंजाई को रख दिया। The kingdom is divided into three division. ये जो सुपर किंगडम है उस सुपर, सुपर किंगडम को इन्होंने तीन भागों में डिवाइड किया। जिम्नोमाइकोटा, ऐसी, ऐसे कवक जिनके अंदर कोशिका भित्ति अनुपस्थित होती है, उनको रखा जिम्नोमाइकोटा में। दूसरा रखा मैस्टिगोमाइकोटा। मैस्टिगोमाइकोटा के जो कवक हैं उनका थैलस एक कोशिकीय या तंतु की या सूत्रवत फिलामेंटस हो, उसमें फ्लैजिला प्रेजेंट हो, तारकाय कोशिका विभाजन में भाग लेता है। ये मैस्टिगोमाइकोटा के कवकों के लक्षण हैं। पहला थैलस या तो एक कोशिकीय होगा या फिलामेंटस फाइबर लाइक स्ट्रक्चर होगी और इसके अंदर फ्लैजिला मौजूद होंगे, और जो तारककाय है वो कोशिका विभाजन में भाग लेता है। तीसरा जो डिवीजन है जिसका नाम रखा ए मैस्टिगोमाइकोटा, जो तीसरा प्रभाग है ए मैस्टिगोमाइकोटा। ए मैस्टिगोमाइकोटा के अंदर ऐसे कवकों को रखा गया जो सूत्रवत है, जो कवक जाल है वो फाइब्रस है और फाइब्रस होके प्लेक्टेनोकाइमी यानी फाल्स सूडो पैरेन्काइमेटा की तरह स्ट्रक्चर बनाता है, माइसीलियम बनाता है, गूंथ जाते हैं वो हाइफी। कभी-कभी एक कोशिकीय इसके अंदर तारकाय अनुपस्थित होता है और जो गेमी युग्मज युग्मनज है, जाइगोट है, वो अर्धसूत्री विभाजन करता है। ये तीन डिवीजन या तीन प्रभाग इन्होंने बनाए माइसिटी के अंदर। अब जो माइसिटी है उसके करेक्टर अपन ने पहले पढ़ चुके हैं कि माइसिटी के अंदर क्या होगा। फंजाई होगी, वो एक क्लोरोफिलस है, फंजाई सेप्रोफिटिक होती है, पैरासिटिक होती है, यूनिसेलुलर हो सकती है, एक कोशिकीय हो सकती है, फिलामेंटस हो सकती है, तंतुमय हो सकती है। इनका जो न्यूट्रिशन है, न्यूट्रिशन के आधार पर ये अलग-अलग तरह के। तो ये जो उच्च जगत है माइसिटी, उस माइसिटी को जिम्नोमाइकोटा, मेस्टिगोमाइकोटा और ए मेस्टिगोमाइकोटा नाम के तीन डिवीजन उन्होंने बनाए।
अब division Gymnomycota, phagotrophic organism with somatic structure devoid of cell wall. कौन होंगे जिम्नोमाइकोटा में कवक? ऐसे होंगे जिनके अंदर कोशिका भित्ति नहीं होगी, कोशिका भित्ति होंगी नहीं। फैगोट्रॉपिक ऑर्गेनिज्म, फैगोट्रॉपिक जो भक्षी होते हैं, सोमेटिक स्ट्रक्चर, जो सोमेटिक स्ट्रक्चर होगी यानी जो कायिक संरचना होती है उसके अंदर सेल वाल नहीं होती और फैगोट्रॉपिक ऑर्गेनिज्म होंगे। इसके अंदर जो डिवीजन यानी जो उप प्रभाग बनाए, वो उप प्रभाग बनाए, उसमें दो उप प्रभाग बनाए। पहला उप प्रभाग है जिसका नाम है एक्रेसियो जिम्नोमाइकोटा। पहला जो उप प्रभाग है जिसका नाम है एक्रेसियो जिम्नोमाइकोटा और उसके अंदर एक संवर्ग है, क्लास है जिसका नाम है एक्रे एक्रेसियोमाइसिटीज। दूसरा सब डिवीजन है उसका नाम है Plasmodio Gymnomycota. Plasmodio Gymnomycota sub division है, उप प्रभाग है, उसके अंदर दो क्लास है, संवर्ग है। पहला है प्रोटोस्टीलियोमाइ प्रोटोस्टीलियोमाइसिटीज और दूसरी क्लास है मिक्सोमाइसिटीज। तो दूसरा सब डिवीजन के अंदर दो संवर्ग है, पहले के अंदर एक है। अब दूसरा जो प्रभाग है जिसका नाम है मैस्टिगोमाइकोटा, फंजाई विद सेंट्रियोल्स, यानी मैस्टिगोमाइकोटा के जो कवक है उसके अंदर सेंट्रियोल मौजूद होता है। ये सेंट्रियोल सेल डिवीजन में भाग लेता है, फ्लैजिलेटेड सेल मौजूद होती है। Typically produce during the life cycle, nutrition typical absorption, अवशोषण के द्वारा पोषण होता है। Varying from the unicellular that become converted into sporangium to an extensive filamentous coenocytic mycelium. Asexual reproduction typical by zoospores, अलैंगिक जनन वो तल बीजाणु के द्वारा होता है। Sexual reproduction by various means, जो लैंगिक जनन होता है वो कई मेथड के द्वारा होता है। इसके अंदर जो मैस्टिगोमाइकोटा है उसके अंदर जो उपप्रभाग है वो उपप्रभाग दो है। पहला है हैप्लोमेस्टिगोमाइकोटा माइकोटिना, हैप्लोमेस्टिगोमाइकोटिना, और दूसरा है डिप्लोमेस्टिगोमाइकोटिना। हैप्लो मीन्स एक, डिप्लो मीन्स दो, ये याद रखना है। जो दूसरा डिवीजन है जिसका नाम है मैस्टिगोमाइकोटा, मैस्टिगोमाइकोटा, उस मैस्टिगोमाइकोटा के अंदर दो सब डिवीजन है। पहला सब डिवीजन है हैप्लो मैस्टिगोमाइकोटिना और दूसरा है डिप्लोमेस्टिगोमाइकोटिना। हैप्लोमेस्टिगोमाइकोटिना के अंदर तीन संवर्ग है, तीन क्लासें हैं। पहला है क्राइटीडियोमाइसिटीज, दूसरी है हाइपोक्राइटीडियोमाइसिटीज और तीसरी है प्लाज्मोडियोफोरोमाइसिटीज। प्लाज्मोडियोफोरोमाइसिटीज, ये तीन क्लास है इसके अंदर। पहला जो इसका सब डिवीजन है और दूसरा जो सब डिवीजन है उप प्रभाग जिसको कहते हैं डिप्लोमेस्टिगोमाइकोटिना, उस डिप्लोमेस्टिगोमाइकोटिना के अंदर एक क्लास है वो है ऊमाइसिटीज। तीसरा जो इसका डिवीजन है या प्रभाग है उसका नाम है ए मेस्टिगोमाइकोटा। ए मेस्टिगो जो माइकोटा है उस ए मेस्टिगो माइकोटा के क्या विशेषताएं हैं? फंजाई विदाउट सेंट्रियोल, यानी कवकों के अंदर सेंट्रियोल नहीं होता, नो मोटाइल सेल, चल कोशिका नहीं होती, इसके जीवन चक्र के अंदर न्यूट्रिशन एब्जॉर्प्टिव होता है, पोषण होता है वो अवशोषण के द्वारा होता है, single celled by mycelia, mycelial with limited to extensive septate और एसेप्टेट माइसीलियम। जो कवक जाल होता है, कवक सूत्र होते हैं, वो पटयुक्त भी हो सकते हैं और बिना पट के भी हो सकते हैं, सिनोसिटिक भी हो सकते हैं। एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन बाय बडिंग, मुकुलन के द्वारा अलैंगिक जनन, विखंडन के द्वारा, फ्रेगमेंटेशन के द्वारा अलैंगिक जनन, स्पोरेंजियोफोर के द्वारा और कोनिडिया के द्वारा अलैंगिक जनन होता है। जो लैंगिक जनन है were known as the various means haplobiontic, haploid life cycle with zygotic meiosis, यानी जाइगोट बनता है उसके बाद में अर्धसूत्री विभाजन के द्वारा मियोस्पोर्स बनते हैं, वो मियोस्पोर्स अंकुरित होके फिर वेजिटेटिव जो थैलस है उसका निर्माण करते हैं। ये जो एमेस्टिगोमाइकोटा है इसको चार उप प्रभागों में, चार सब डिवीजन में बांटा। पहला है जाइगोमाइकोटिना। जाइगोमाइकोटिना है उसके अंदर क्या विशेषता है कि जाइगोमाइकोटिना की जो कवक है वो परजीवी या मृतजीवी हो सकती है। इसके सूत्रवत कवक जाल, कोशिकाएं सिनोसिटिक यानी संकोशिक, यानी उसके अंदर सेप्टेशन नहीं है, पट रहित, खूब सारे केंद्रक जो कवक तंतु के अंदर मौजूद होते हैं, ऐसी कंडीशन को कहते हैं अपन सिनोसिटिक मल्टी न्यूक्लिएट कंडीशन, बहुकेंद्रिकी अवस्था।
अलैंगिक जनन स्पोरेंजिया के द्वारा होता है, लैंगिक जनन आइसोगेमस यानी समयुग्मजी प्रकार का होता है जाइगोमाइकोटिना में, सब डिवीजन जाइगोमाइकोटिना। ये जो सब डिवीजन जाइगोमाइकोटिना है, ये जाइगोमाइकोटिना है, इस जाइगोमाइकोटिना के अंदर दो संवर्ग है, दो क्लास है। पहली है जाइगोमाइसिटीज और दूसरी है ट्राइकोमाइसिटीज। दूसरा सब डिवीजन है वो है एस्कोमाइकोटिना। ये जो एस्कोमाइकोटिना है इसकी क्या विशेषता है कि माइसीलियम पट्टीयुक्त यानी कवक जाल पट्टीयुक्त, सेप्टेट, यूनिसेलुलर थैलस एक कोशिकीय जो थैलस हो सकता है और मल्टीसेलुलर हो सकता है। एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन बडिंग के द्वारा, अलैंगिक जनन मुकुलन के द्वारा। इसकी जो फ्रूटिंग बॉडी बॉडी होती है, फलनकाय होता है जो लैंगिक जनन के बाद बनता है, उसका नाम है एस्कोकार्प। यानी एस्कोमाइकोटिना के अंदर जो फ्रूटिंग बॉडी बनती है उसका नाम है एस्कोकार्प, और इसके अंदर एक संवर्ग है जिसका नाम है एस्कोमाइसिटीज, ये एस्कोमाइसिटीज। तीसरा सब डिवीजन है जिसका नाम है बेसिडियोमाइकोटिना। जो बेसिडियोमाइकोटिना है उसके जो कवक हैं वो परजीवी, मृतोपजीवी या सहजीवी हो सकते हैं। जो कवक जाल है वो पट्टीयुक्त, और जो फलनकाय फ्रूटिंग बॉडी है उसका नाम है बेसिडियम। और बेसिडियम के अंदर रिडक्शन डिवीजन अर्धसूत्री विभाजन होता है जिसके द्वारा मियोस्पोर्स बनते हैं। इसके अंदर एक क्लास है जिसका नाम है बेसिडियोमाइसिटीज। बेसिडियोमाइसिटीज पक्सीनिया ये मेंबर्स है, इसका अपन पढ़ेंगे बाद में, फंजाई के बारे में पढ़ेंगे। जब फंजाई के जो मेंबर्स पढ़ेंगे, उनकी लाइफ साइकिल पढ़ेंगे, तब ये आएगा। अब चौथा जो इसका सब डिवीजन है जिसका नाम है ड्यूटेरोमाइकोटिना। जो ड्यूटेरोमाइकोटिना है उस ड्यूटेरोमाइकोटिना के जो कवक हैं उन कवकों की क्या विशेषता है कि कवक परजीवी, मृतोपजीवी या सहजीवी हो सकते हैं। पट्टीयुक्त इसके जो हाइफी होते हैं, कवक सूत्र होते हैं वो पट्टीयुक्त, बीजाणु अथवा कोनिडिया के द्वारा अलैंगिक जनन, परिपूर्ण अवस्था अनुपस्थित, यानी इसकी लाइफ साइकिल है उसके अंदर पूरा जीवन नहीं होता, लैंगिक अवस्था इसमें अनुपस्थित होती है। रिप्रोडक्शन केवल, या जो अपन कहते हैं लाइफ साइकिल के अंदर सेक्सुअल स्टेज भी होती है, असेक्सुअल स्टेज होती है, इसके अंदर सेक्सुअल स्टेज लैंगिक अवस्था अनुपस्थित होती है, रिपोर्ट नहीं है। परालैंगिकता जरूर पाई जाती है, पैरासेक्सुअलिटी इसमें पाई जाती है। ये जो ड्यूटेरोमाइकोटिना है उसके अंदर एक क्लास रखी वो है ड्यूटेरोमाइसिटीज। जैसे अल्टरनेरिया है, ये अपन पढ़ेंगे बाद में, अल्टरनेरिया अपने कोर्स में।
अब इस प्रकार से ये जो Alexopolus और Mims का क्लासिफिकेशन है, इसकी जो डिटेल है वो इस व्याख्यान में आगे दी हुई है। समय सीमा के कारण से ये आ, अपने को जो ध्यान रखना है वो इतना ही रखना है। अभी जो मैंने बताया है इतना अपने को याद रखना है और डिटेल इसमें आगे दी हुई है, उसको अपन पढ़ सकते हैं। आज के व्याख्यान में इतना ही। जय हिंद, जय भारत।